नमस्कार में हुआ निकुल दिवारी और आप लाई सिडीज देख रहे थे कि हमारे साथ अमित कुमार जोड़ शुके हैं किसान के बेटे हैं और बीपीएसी में जहंडा गार दिये हैं लेवल नाइन मिला है इनको बताईए बहुत-बहुत स्वागत है अमित जी आपका जी बहुत-बहुत धन्यवाद कि किसान का बेटा बड़ा अफसर बन गया है सबसे पहले कि कैसा लग रहा है आपको जी बिलकुल जैसा आपने बताया कि उस प्रिष्टी भूमी के लोग जब भी कुछ बड़े बड़ा काम करते हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है मैं इस कहां कि यह बड़ा अफसर बनने के लिए हर चीज आप जर्णी जानना चाहता हूं मैं जी मेरा जर्णी स्टार्ट हुआ है मेरे अपने होम डिस्टिक से मैं 10 और 12 तक ही पढ़ाई अपने जिला समस्तिपूर से किया हूं उसके बाद मैं सरकारी स्कूल से पढ़ा था सरकार स्कूल से पढ़ा हूं जी मलं Under 12 से पढ़ाई चर्णी स्कूल में जी बिल्कुल जब आपके और जो पढने का ललक हो तो पढ़ाई कहीं बीह सकती है और आप बिल्कुल सही कह रहा है कि आपने प्रहाई स्कूल से किया हरा एस working भूल इसे पैया तो बिल्कुल ऑैसीमे 12 के बाद मैं AIEEEEE और IIT का फिर एक्जाम दिया तो मेरा हो गया उसमें सेलेक्शन तो मैं उसके बाद IIT University Bhoomneswar से बीटे किया हूँ Electrical and Electronics Engineer में इंजिनियर है जी जी से इंजिनियर हो में जी इंजिनियर हो में इंजिनियर तो कहां आपने बताया में बूवनेश्वर में उसके बाद जिइंजिनियर इंजिनियर हो गया आपका एंजिनियर हों मुझे अइच्छा कंपनी में मुझे मिला लेकिन जो मेरा सिविल सर्वेंट के तरफ मेरा जो रुजान था बच्पन से उसके लिए मैं अपने ड्रीम को पूरा करने के लिए प्राइबीट जोड़ दिया उसके बाद मैं सिविल सर्विस का अपिलप्रेशन काफी समय से कर रहा था और रिजर्टा के सामने हैं इंजीनियर बन गए थे मेरा खुश नहीं थे जी बिलकुल इंजीनियरिंग करने के बाद यह मेरा एक बैकप प्लान था मैं बहुत खुश था और आप जैसा की जानते हैं कि मेरा जो बैकग्राउंड है किसान फैमिली से है तो यूपी यसी की जरनी होती है काफी उतार-चड़ाओ वाली होती है कि अपसें डाउन बहुत सारा आता है इसमें तो एक तरह से यह मान सकते हैं कि यह मेरा बैकप प्लान था कि अगर मैं इस चेतर में ना कुछ कर पाऊं तो मेरे पास एक ऐसा option रहे कि मैं मतलब एक अच्छा जीवन अपने मा बाप और जो भी मेरे परिवार कर सदर से उसको दे करें जरुरूर हुं मा परिवार के हालात को गैंजी बिलकुल जैसा कि secondo तो मैं बताओं जो मेरा आसपास का जो मेरा परखंड है उसके मैं पहले अधिकारी हूँ तो उसमें जैसे क्या बता रहे ते बिलकुल मैं बच्पंस ही देखा आसपास के लोगों का किसानों की समस्या को मैं बहुत नज़्दीकी से देखाओ क्योंकि मेरे पिता जी भी एक किसान है तो वह मैं फिल कर बिल्कुल चलाया हूँ आप मेरे घर पे आईए मेरे पिदा जी का इंटर्विव लिए वह आपको बहुत अच्छे से बताएंगे मैं अपने लवजों में क्या कहूं आपको अमेच जी ने कुदाल भी चलाया इंजिनरिंग भी किया और अब बढ़का अफसर बन गये हैं लोगों की हो और जिस्वर्ग से मैं आता हूं जो और जो मेरा आरिफिक इस्तिती है उसमें तो कहीं से संभब नहीं था कि मैं यह मुकाम पे पहुंच सको लेकिन जो मेरे पिताजी थे व किसान थे और बहुत द्रीडिग मिस्टान है शुर्द है कुसी पहुत बहुत कर जैसे कीरव लिए लिए के चूड़ने के बाद निद उसके चौड़ने के बाद मैं पहले कुछ दिनों तक सेलफ स्टड्य ही ची अर्य। उसके बाद मैं कुछ इन्सूट में और जी एस बेगारा का टे सीरीज भी गरार का टे सीरीज लगाया और इस तयारी में जो सबसे बड़ा युगदान है वो मेरे एक सर अमीद पांडे शर वह वह इस सयारी में प्री लिंप से लेके और इंटर्व्यू तक मतलब मैं जो आज यह कह सकते हैं जो मेरे गुरु जी वो सिरी आमित पांडे जी है उनके वज़े से हूं पिता जी और माता जी का तो आप जानते ही हैं हर किसी वैक्टि के जीवर में तो हो ता ही है जो में रोल मॉडल होता है दिल्ली निकल गया जी भूनेश्वर के बात मैं इनिस्टेशली तो आप जानते ही है कि जो मेरा गाउं है, वहां बहुत सारा बेशिक फैसलेटी गाउं है, तो अभी तो नहीं ही था, तो उस चीज के लिए, जब मुझे फिल आ कि मैं दिल्ली चलके, जी, उतना नहीं है, तो मुझे कुछ चीजे वैसा चाहिए था, जो सिविल सर्विसिस के ज़ी ध्यान की जरूरि था, तो मैं दिल्ली के तरफ रोख किया, और फिर दिल्ली ही में रहके त्यारी करें है, अभी तो बन तो बड़े और बन गया, अब क्या प्लान है, आगे का क्या प्लान है, बिल्कूल, तो ठीक है इसके लिए शुक्रिया कि आप बता रहे हैं कि मैं बड़े अफसर बन गया हूं लेकिन मैं अभी वही अमीद कुमार हो जो पहले हुआ करते थे अभी अमीद कुमार हो और मेरा टेंपरामेंट यह है कि मैं कोई बड़ा अफसर नहीं हूं जहां से मैं समाज के जो लोग हैं जो वंचित लोग हैं उनका अपने तरफ से जितना कंट्रिबूशन हो सकता था सर मैं वो जरूर करूंगा और मैं वही कुमार हो जो पड़े अफसर बनकर जब आप अपने घर जाईएगा समस्ती पूर आपका जहां घरे वहां जाईएगा और अगर पिता जी बोले कि चलो बेटा खेत में कुदाल चलाने तो क्या आप जाईएगा इंदम सच भूलेगा सर मैं दिल पर हाथ रखके बता रहा हूं आप अगर आएंगे तो मैं आपके सामने में तत चला जाऊंगा और इभिन की मेरा सौक भी है कि जब मैं घर अफसर बनके जाऊं तो कुछ दिन अपने पिता जी के साथ खेत में जाके काम करूं जब तक कि मेरा ट्रेनिंग का अफसर बन गया तो बड़ा गाड़ी और एक करो रुपे तो जरूर जरूर लेना है जी बिल्कुल जैसा माइंडसेट चल रहा है समाज में उसके कॉर्डिंग आप बिल्कुल सही बात कर रहा है लेकिन मैं आपको विश्वास दिला हूं आपको इस पर विश्वास करना सब्सक्राइब मतटि तो विश्वास में करें है सबस्छी का विश्वास बिल्कुल मैं पैसे के साथ मैं लुक्राइब करें तृटिकelकि़ मैं यह गतिश्वास से कि मैं गहनंटे की भात है तो वैसा कोई घंटा फिक्स नहीं था लेकिन यह जरूर है डिली ठारिट लेता था इसको उसी दिन पूरा करता था हर साल भास क Hispanic point को तो सी कद्दा स कभी बार ख़ंटा beim कभी सुबह से रात भी हो जाता था, पूरा conclusion यह है कि मैं अपने target को पूरा करके ही सोता था, चाहे रात दो बज़ा है रात के चार बज़ा है, लागो पिसान के बेटे जो है, बेटियां जो है वो आपको सुन रही है, आपको देख रही है, उनको क्या दीजेगा, मना कि उनक सर्विसेज लिए परिपरेशन इस बिखने जिनदीगी नाया और यह मेरा पहला एटेम्ट नहीं है सर मैं आपको जनकारी के लिए बता दूँ कि मेरा थीसरेटेम्ट है और मुझे भीखड़ाब लगता था कि जब मीवै मेंज के राॉंड से किसी भी स्टेज से में बाहर होता था तो परकिरिया होता है कि आप देंगे मेंज इंटर्विव तेंगे अगर आप नहीं हुआ तो फिर से वही परकिरिया सब्सक्राइब करना है कि हिम्मत बहुत है जी सर बिल्कुल मैं उसी हिम्मत जजबा और अपने धैरे को बनाए रखते हुए कि मुझे यह अपने अंदर निश्चे था मेरा एक संकल्प था कि मैं अंतिम रूप से मेरे पास इधर कुवां उधर खाई की सिच्वेशन थी मैं अंतिम रूप से अगर दिल्ली से घर जाओंगा तो एक बरादिकाड़ी बनके जाओंगा जो मेरा लक्ष है उसको पूरा करके जाओंगा और इसमें मैं सखल रहा हुए अधर यहीं लिखे जा रहा हुए जिस और उनके संकल्प को लेके आया था कि मेरा बेटा एक दिन कामियाब होगा वो कामियाबी को लिखे सर मैं जा रहा हूं कि अलियामिजी बहुत लोग आपको देख रहे हैं जाते रहते कुछ बोलना चाहेंगे उनको जीवन में अगर आप कोई भी चीज को अपने जीवन में उसको धारन करेंगे कि मुझे लक्ष को पाना है तो कोई भी असंभव से असंभव लक्ष भी आप उसको संभव बना स सकते हैं आपके अंदर भश धैरे होना चाहिए और आप धैरे बनाए रखिए पठोर प्रिश्रम कर कीजिए और भगवान जो भी आपके हैं अल्ला है भगवान है इसा मश्री उस पर वरोसा कीजिए आप जरूर सफल होंगे लेवल लेवल नाइन मिला है अपना रैंक प्ल कर जाएंगे और जब बात हमने छेडी दहेज के लिए तो साफ कह दी कोई एक कडोर देगा तो बिल्कुल नहीं लेंगे कोई कुछ रुपए देगा बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि एकदम खिलाफ हैं उसके किस तरह से बोले हैं विबाक अमित जी हमारे साथ थे वह करें सिर्वी सकताब बनें मचान को सबसार करें फिस पेच कुले करते हैं नवार